तो हेलो दोस्तों और स्वागत है आपका हिमाचल ड्राइव के एक और नए वीडियो में तो जैसा कि आप सब वीडियो टाइटल में देखी चुके होंगे आज हम ड्राइव करने वाले हैं बद्धी हिमाचल परदेश में और इस वक्त हम ड्राइव कर रहे हैं इंडस्ट्रियल एरिया बद्धी में जो कि हिमाचल परदेश के डिस्ट्रिक्ट सोलन में लोकेटिड है दोस्तों यहाँ पर बहुत सी फार्मा कमपनीज और भी बहुत सी कमपनीज जैसे की डावर, कोलगेट, पामलेव, नेसले बनी हुई हैं तो इसलिए यहाँ पर ट्रैफिक बहुत ही जादा रहता है ट्रक्स की लोडिंग और अनलोडिंग यहाँ पर लगी रहती है और रोड्स की इंटर्सेक्शन भी यहाँ पर बहुत जादा आपको देखने को मिल जाती है और इस वक्त हम इंडस्ट्रिल एरिया से बाहर आ चुके हैं दोस्तों और हम ड्राइव कर रहे हैं बद्दी नालागर रोड में आपको बता दू कि यहाँ पर जो हाईवे है वो जादा वाइड नहीं है और ना ही उसमें कोई डिवैडर है तो कई बार सामने से गाड़ियां रॉंग भी आ जाती है और क्योंकि गाड़ियां बहुत ही स्पीड से चलती है और उस पर अगर गाड़ी रॉंग आ जाए तो आप समझी सकते हैं कि क्या क्या हो सकता है गैस यहां पर बाइक्स और स्कूटर्स भी आपको लेफ्ट साइड से ओवर टेक कर लेते हैं तो आपको लेफ्ट और राइट साइड के जो गाड़ी के मिरर्स होते हैं उनका यूज कहीं न कहीं आपको ज़्यादा करना होगा बार बार उनकी तरफ देखना होगा ताकि अगर कोई ट्राफिक कोई बाइक्स कूटर आपके लेफ्ट साइड से ओवर टेक करता है तो उससे आप एक्सिडेंट्स अबॉइड कर सकें और उसके साथ साथ खुट को भी सेफ कर सकें तो गाइज ऐसे रोज पर आपको अपनी गाड़ी को एक मेंटेंड स्पीड से चलाना ही होगा एडवांस गेर में आपको चलना होगा क्योंकि अगर ऐसे रोज पर आप गाड़ी स्लो कर देंगे और बहुत जादा स्लो चलाएंगे तो पीछे से जो आपके गाड़ियां आ रही हैं वो आपको लगातार ओवर्टेक करती रहेंगी जिस वज़े से आपको गाड़ी चलाने में डिक्कत होगी तो इसलिए एक मिंटेंड स्पीड रखला यहांपर बहुत ही ज़रूरी हो जाता है और इस वक्त में गाड़ी को फोर्थ गेर में चला रहा हूं दोस्तों और बार बार डॉगल कर रहा हूं फोर्थ और फिफ्ट गेर में दोस्तों ओवर्टेक करते वक्त भी आपको यहां बहुत ध्यान रखना पड़ता है क्योंकि एक तो यहां डिवाइडर नहीं है और जब तक आपको सामने का रोड क्लियर दिखाईना दे और थोड़ा दूर तक दिखाईना दे तब तक आपको यहां ओवर्टेक बिलकुल भी नहीं करना है तो दोस्तों उम्मीद है आपको आज का यह वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो लाइक के साथ साथ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए कि आपको आज का यह वीडियो कैसा लगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों तब तक के लिए गुडबाय दोस्तों और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में